हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं डॉक्टर Anand Vyas फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं। आशा कर रहा हूं सभी ठीक है, मस्त है, एंजॉय कर रहे हैं। मैं आ चुका हूं Supply Chain Logistics के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज चल रही है। एट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहा है। टोटल हमको फोर्टीन तक जाना है। जल्दी से देख लेते हैं आठवां क्वेश्चन कौन सा है। Challenges and factor in establishing global supply chain. अब याद रखना, इससे पहले एक क्वेश्चन आया था Supply Chain Management, उसके अंदर हमने लोकल Supply Chain की बात करी थी। लोकल कभी वर्ड लिखा हुआ नहीं रहेगा, पर उसको लोकल मानना है। यहाँ पर वर्ड आया है ग्लोबल Supply Chain, यानी कि आपको इंडिया से बाहर माल भेजना है, आपको जापान भेजना है, ताइवान भेजना है, श्रीलंका भेजना है, बांग्लादेश बेचना है, चीन बेचना है। तो <clears throat> अगर आपका जो Supply Chain नेटवर्क होगा उसमें कौन-कौन से चैलेंजेस आएंगे। सबसे पहला चैलेंज क्या आएगा, एक तो करेंसी का, कल्चर का, है ना, एक कंपटीशन। ये तीन तो आपको याद हो गए, कलर, करेंसी, कल्चर, कंपटीशन, है ना। तो इसी तरीके से कल्चरल डिफरेंस आएगा सबसे पहला। सेकंड, लॉजिस्टिक कॉम्प्लेक्सिटी होती है। कॉम्प्लेक्स क्यों? क्योंकि जो नॉर्म्स होते हैं उसमें जैसे कोई शिप से जा रहा है, कोई ओशन से जा रहा है, कोई बाय एयर जा रहा है, कोई बाय रोड जा रहा है, तो कॉम्प्लेक्स रहेगा क्योंकि बल्क में ऑर्डर जाता है। रेगुलेटरी कंप्लायंसेज होते हैं, हर जगह हर प्रोडक्ट नहीं भेजा जा सकता, उस देश के हर देश के लॉज अलग-अलग होते हैं, तो उनको भी हमको ध्यान रखना होता है। पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी, हमने माल बेचा और जैसे कि पाकिस्तान कोई जैसा देश निकला जहाँ पर रातों रात सत्ता बदल गई, तो उस देश में क्या होगा, क्या हमारा माल का हमको अमाउंट मिलेगा नहीं मिलेगा, और यदि हम हमारी वहाँ पे कंपनी लगाते हैं, Supply Chain नेटवर्क क्रिएट करते हैं, यदि वहाँ पर इनस्टेबिलिटी है तो क्या होगा, वो कंपनी ग्रोथ नहीं कर पाएगी, वो देश ग्रोथ नहीं कर पाएगा। इसलिए हमारे एक देश में दो तिहाई बहुमत की सरकार होना जरूरी है। जब भी गठबंधन की सरकार देखने को मिलती है, हमेशा फॉरेनर्स जो फंडिंग आती है हमारे देश में वो कम हो जाती है, क्योंकि पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी होती है। जिस भी देश में पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी आएगी वहाँ पर वो देश हमेशा डाउन जाएगा। लाइक आप श्रीलंका ले सकते हो, मालदीव ले सकते हो, पाकिस्तान ले सकते हो, है ना। ये तीन देश आपके सामने एग्जाम्पल है। यूक्रेन ले सकते हो, जहां पर भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी रहेगी वो देश ग्रोथ करेगा ही करेगा, क्योंकि वहां पर इन्वेस्टर अपना पैसा थोड़ा सुकून से समझता है। तो इसीलिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी हमको ध्यान रखनी होती है। ग्लोबल Supply Chain हम क्रिएट कर रहे होते हैं। उसके बाद विजिबिलिटी भी हमको देखनी होती है कि एक्चुअल में जो हमने Supply Chain दिया, मान लीजिए दो रिटेलर रख दिए, लेकिन पूरे देश के अंदर दो रिटेलर कुछ भी नहीं है, तो उसकी विजिबिलिटी भी होनी चाहिए। एक्चुअल नंबर ऑफ सप्लायर्स भी वहाँ पर ज़रूरी होते हैं। और करेंसी फ्लक्चुएशन तो है ही, हम जब Supply Chain क्रिएट कर रहे हैं या कोई ट्रांजेक्शन कर रहे हैं या Logistics Management कर रहे हैं, करेंसी जो है अगर बार बार फ्लक्चुएट होती है तो हमारे देश को दिक्कत आएगी, मतलब हमारी ग्लोबल Supply Chain को मैनेज करने में दिक्कत आएगी। तो ये याद रखना, करेंसी में दिक्कत है, करेंसी फ्लक्चुएशन, कल्चर डाइवर्सिटी, है ना, और आप कह सकते हो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए। Supply Chain के अंदर विजिबिलिटी में आती है दिक्कत, रेगुलेटरी कंप्लायंसेस में दिक्कत आती है, लॉजिस्टिक में दिक्कत आती है, और लैंग्वेज बैरियर भी आप इसमें लिख सकते हो। और इसमें कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं जिनको हम ध्यान रखें, ये तो आपने इश्यूज पढ़ लिए, और कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जिनको हमको ध्यान रखना चाहिए जब भी हम ग्लोबल Supply Chain देख रहे हो। और इसकी नीड क्यों है, बेसिकली इसकी नीड क्यों है? सबसे बेसिक नीड तो ये होती है हमको नए मार्केट की तलाश करनी है। भारत में लोग क्यों आते हैं? माल बेचने के लिए आते हैं। चीन में लोग क्यों जाते हैं? माल बेचने के लिए जाते हैं। भारत वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट मार्केट है, भले इकोनॉमी नहीं है लेकिन सेकंड लार्जेस्ट मार्केट है। तो यहाँ पर मार्केट एक्सपेंशन के लिए अगर किसी भी कंपनी को ग्रोथ करना है तो उसको दूसरे देश जाना होता है। कॉस्ट रिडक्शन करने के लिए यदि हम ग्लोबल Supply Chain क्रिएट कर लेंगे तो हमारी क्या होगी, कॉस्ट जो होगी कम होगी, क्योंकि हम आउटसोर्स करके कहीं ना कहीं से प्रोडक्ट मंगवा रहे हैं। ठीक है, रिस्क को डाइवर्सिफाई करने के लिए अगर मैं एक ही देश में माल बेचूंगा तो रिस्क ज़्यादा है, अगर मैं दस देशों में माल बेचूंगा तो एक देश डाउन में गया तो दूसरे तीसरे देशों से हम कमा सकते हैं। एसेस टू रिसोर्सेज, नए देशों के नए रिसोर्सेज, जैसे जापान में जाओगे तो नई टेक्नोलॉजीज मिलेगी, नए IT infrastructure मिलेगा, जिससे वो हमारे देश में हम माइग्रेट करके लाएंगे, वो टेक्नोलॉजी वो सॉफ्टवेयर लाएंगे, जिससे हमारे बिजनेस को भी ग्रोथ होगी। तो इसके लिए भी ग्लोबल Supply Chain नेटवर्क जरूरी है। और इकोनॉमिक्स ऑफ स्केल, यानी कि वापस से अपनी ग्रोथ बढ़ाने के लिए हमको नए व्यापार का सृजन करना होता है, नए बिजनेसेस की अपॉर्चुनिटी सर्च करनी होती है, नए मार्केट की अपॉर्चुनिटी सर्च करनी होती है, इसलिए हम ये ग्लोबल Supply Chain स्टैब्लिश करते हैं। तो की कंपोनेंट्स कह सकते हो आप इसको, या फैक्टर्स कह सकते हो कि हमको क्यों करना चाहिए, या एडवांटेजेस कह सकते हो। तो एडवांटेजेस कह दो, या की कंपोनेंट्स कह दो, या कैरेक्टरिस्टिक्स कह दो, या इसकी नीड कह दो, एक ही क्वेश्चन है, केवल आंसर सेम ही रहने वाला है सबका। क्या बोलेंगे, हमें क्यों है ग्लोबल Supply Chain नेटवर्क की नीड? इसलिए एक तो मार्केट हमें बढ़ाना है, इकोनॉमिक ऑफ स्केल बढ़ाना है, नए मार्केट की खोज करनी है, रिस्क को डाइवर्सिफाई करना है, बेटर फ्यूचर की प्लानिंग करना है, नए रिसोर्सेज की ओर जाना है, ठीक है, और कॉस्ट को कम करना है। जितनी ज़्यादा हमारे मार्केट में होगा, जितना ज़्यादा, क्यों कॉस्ट कैसे कम होगी, क्योंकि नए मार्केट में सेल करेंगे तो ज़्यादा प्रोडक्शन होगा, और जब ज़्यादा प्रोडक्शन होता है तो कॉस्ट पर यूनिट कम आ जाती है। बेसिक सा है फंडा। I hope ये सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। मस्त रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और ये सीरीज आगे बढ़ाते हैं। जय हिंद।